नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, मेरा नाम है आकाश और मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel A to Z study में। और प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा क्लास थर्ड हिंदी की बुक वीणा का पाठ नंबर पाँच, आम का पेड़। पहले हम लोग इस पाठ को समझेंगे और उसके बाद में हम लोग इस पाठ के अंदर मौजूद जो प्रश्न उत्तर हैं उनको हल करेंगे। तो चलिए पहले हम लोग इस पाठ को समझ लेते हैं। लेकिन उससे पहले मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। गर्मियों के दिन थे। सौरभ के चाचा जी ने अपने बगीचे के एक टोकरी आम भेजे। क्या कह रहा है इसमें? इसमें यह कह रहा है कि भाई गर्मियों का दिन था, यानी कि गर्मियों का मौसम चल रहा है और एक बच्चा है सौरभ, उसके चाचा जी का क्या है भाई, बगीचा है आम का। तो उसके चाचा जी ने अपने आम के बगीचे से एक टोकरी भर के क्या दिए हैं, सौरभ के लिए आम दिए हैं। आम बहुत मीठे थे, आम जो हैं वो बहुत ही अच्छे हैं, खाने में बहुत ही मीठे हैं। सौरभ को आम बहुत अच्छे लगे, सौरभ को आम बहुत पसंद आए, खा के उसको बड़ा अच्छा लगा। उसने सोचा ऐसे ही आम मैं अपने बगीचे में लगाऊंगा। उसने क्या सोचा कि भाई ऐसे ही आम मैं अपने बगीचे में लगाऊंगा। देखो, जब भी हम लोग कोई स्वादिष्ट चीज़ खाते हैं, कोई टेस्टी चीज़ खाते हैं, तो हमारे मन में क्या ख्याल आता है? यही तो ख्याल आता है ना, काश यही रोज़ रोज़ मिलता रहे तो मज़ा आ जाए। तो सौरभ के मन में भी ऐसा ही लालच आ गया और उसने क्या सोचा कि भाई मैं ना अपने बगीचे में ऐसे ही आम लगाऊंगा और जब वो आम का पेड़ खूब मीठे मीठे फल देगा तो मैं उसको खूब मज़े में खाऊंगा। उसने बगीचे में एक जगह थोड़ी मिट्टी खोदी। उसने आम का पेड़ लगाने के लिए क्या किया, बगीचे में एक जगह चुनी और वहाँ पे उसने थोड़ी सी मिट्टी खोदी। वहाँ आम की एक गुठली डाल दी और वहाँ पे क्या डाल दिया, आम की एक गुठली डाल दी। जो आम का पेड़ है वो उसकी गुठली से लगाया जाता है। मतलब अगर आम बोना है तो आपको क्या डालना होगा, गुठली को डालना होगा। गुठली पर मिट्टी डालकर उसने थोड़ा पानी छिड़क दिया। गुठली पर उसने मिट्टी डाली और ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल दिया। जब भी आप पेड़ों को लगाते हो तो पेड़ लगाने के बाद में जो बीज है उसको बोने के बाद में आपको थोड़ा सा पानी उसमें ज़रूर डालना चाहिए। वह प्रतिदिन सुबह वहाँ पानी डालता। वो रोज सवेरे वहाँ पे क्या करता, पानी डाला करता। कुछ दिन बीत गए, ऐसे ही कुछ दिन निकल गए, आम का पौधा नहीं निकला। क्या कह रहे हैं कि भाई कुछ दिन बीत गए उसके बावजूद आम का पौधा नहीं निकला, उसने पानी डालना बंद कर दिया। सौरभ ने क्या सोचा होगा कि भाई अब तो पौधा निकला नहीं है और अब निकलेगा भी नहीं, तो उसने पानी डालना फिर बंद कर दिया कि जब पौधा ही नहीं निकलेगा तो पानी डालने का फायदा क्या।
एक दिन हल्की हल्की वर्षा हो रही थी। क्या कह रहे हैं इसमें कि एक दिन की बात है, थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही थी। सौरभ घूमता हुआ बगीचे में उसी जगह पर जा पहुंचा। सौरभ घूमते घूमते बगीचे में उसी जगह पे चला गया, चला गया जहां पे उसने आम का, जो आम की जो गुठली है उसको बोया था। सामने ही लाल लाल कोपले वाला नन्ना सा पौधा लगा था। उसने क्या देखा कि भाई एक नन्ना सा पौधा लगा है जिसके कोपले लाल लाल, कोपले का मतलब क्या होता है, ऊपर की जो पत्तियां हैं नरम नरम, वो कैसी हैं, लाल लाल हैं। पौधा देखते ही सौरभ प्रसन्न हो उठा। पौधा को देखे सौरभ भैया बड़ा खुश हुआ कि अरे वाह, पौधा निकल आया, पौधा निकल आया, पौधा निकल आया, पौधा निकल आया। कहते कहते वह अंदर भागा। ये चिल्लाते चिल्लाते कि अरे पौधा आ गया, पौधा आ गया, ये कहते कहते वो कहाँ गया, अपने घर के अंदर भागा। अपनी छोटी बहन प्रिया का हाथ पकड़कर उसे बगीचे में ले आया। वो अपनी छोटी बहन प्रिया का हाथ उसने पकड़ा और उसको वो बगीचे में ले आया। पौधा देखकर प्रिया भी खुशी से उछल पड़ी। पौधा देखकर प्रिया को भी बड़ी खुशी हुई कि अरे वाह, पौधा आ गया, अब आम खाने को मिलेंगे। सौरभ बोला, यह पौधा मैंने लगाया है, यह आम का पौधा है। सौरभ ने अपनी बहन को बताया कि ये जो पौधा तुम देख रही हो ये मैंने लगाया है और ये आम के पेड़ का पौधा है। इसमें खूब मीठे आम लगेंगे और इसमें खूब मीठे मीठे स्वादिष्ट आम लगेंगे। दोनों भागे भागे पिताजी के पास गए। दोनों ही ये बात बताने के लिए खुशी खुशी में भागे भागे किसके पास जाते हैं, अपने पापा के पास में जाते हैं। पिताजी बोले, क्या बात है? अपने बच्चों को इतना खुश देख के जो पिताजी हैं वो पूछते हैं, क्यों, क्या हो गया, क्या बात है, आज तुम दोनों बहुत प्रसन्न हो, तुम दोनों तो आज बड़े खुश लग रहे हो। प्रिया बोली, पिताजी बगीचे में आम का पौधा निकल आया है। प्रिया क्या कह रही है कि पिताजी पिताजी बगीचे में आम का पौधा निकल आया। अगले वर्ष हम अपने ही पौधे के आम खाएंगे और अगले साल जब गर्मियों का मौसम आएगा तो हम लोग अपने ही पौधे के आम को खाएंगे। उनकी बात सुनकर पिताजी हंसे। ये बात सुन के इनके जो पापा हैं वो हंसने लगे। वे प्यार से बोले और इन्होंने प्यार से बोला, छोटे से पौधे को बड़ा होने में बहुत समय लगेगा, चार पाँच वर्ष में यह एक बड़ा पेड़ बन जाएगा। इसका तना मोटा होगा, बड़ी बड़ी शाखाएं होंगी, तब इसमें आम लगेंगे। पिताजी ने क्या बोला, पिताजी ने बचाया, बताया कि बच्चों ये जो छोटा सा पौधा है इसको बड़ा होने में बहुत समय लगेगा, चार से पाँच साल लग जाएंगे और उसके बाद इसका तना मोटा होगा, फिर इसमें खूब सारी शाखाएं आएंगी, खूब सारी टहनियाँ आएंगी, तब जाके कहीं इसमें आम लगेंगे।
यह सुनकर प्रिया थोड़ी उदास हो गई। ये सुन के प्रिया उदास हो गई। क्यों उदास हो गई? क्योंकि भाई उसको तो लग रहा था कि अगले साल आम खाने को मिलेंगे। यहाँ इनके पिताजी कह रहे हैं कि भाई आम तो चार पाँच साल से पहले नहीं मिलने वाले। पर सौरभ तुरंत बोला, लेकिन ये सुन के सौरभ तुरंत बोला, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं है, हम पौधे की देखभाल करेंगे। सौरभ क्या कह रहा है? कोई बात नहीं, जितना लंबा समय लगना है लगने दो, हम पौधे की अच्छे से देखभाल करेंगे। एक दिन हम इसके फल अवश्य खाएंगे और एक दिन हमें इसके फल खाने को जरूर मिलेंगे। तो बच्चों ये हो गया पूरा पूरा पाठ। अब चलिए इसकी छोटी सी समरी देख लेते हैं, उसके बाद में हम लोग इसके प्रश्न उत्तर को हल करेंगे। तो इस कहानी के अंदर एक लड़का है सौरभ, जिसको कि आम बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके चाचा जी सौरभ के लिए गर्मियों के मौसम में क्या भेजते हैं? एक टोकरी आम भेजते हैं। उसके चाचा जी का बगीचा है आम का। आम सौरभ को बहुत पसंद आते हैं, उसे बहुत अच्छे लगते हैं। तो वो क्या सोचता है कि भाई एक काम करता हूँ, मैं ऐसे ही आम का एक पेड़ अपने बगीचे में लगा देता हूँ, तो मुझे हमेशा फिर आम खाने को मिलेंगे। वो क्या करता है, गुठली लेता है और उसको बगीचे में एक जगह गड्ढा खोद के उसमें गाड़ के उसमें पानी डाल देता है कि भैया हमको आम खाने को मिलेंगे। और वो उसमें कुछ दिन तक पानी डालता रहता है, लेकिन देखता है कि भाई जब कोई पौधा वौधा कुछ निकल ही नहीं रहा है तो वो हार मान जाता है। वो कहता है कि अरे अब तो नहीं निकलेगा, और वो पानी डालना छोड़ देता है। कुछ दिन ऐसे बीत जाते हैं, फिर हल्की हल्की बारिश हो रही थी। सौरभ अपने बगीचे की सैर करने के लिए ऐसे निकलता है तो उसकी नज़र एकदम से उस जगह पर पड़ती है जहाँ पे उसने आम की गुठली बोई थी। वहाँ पे पाता है कि एक छोटा सा पौधा आम का लग गया है। ये देख के वो बहुत खुश होता है और भागे भागे अंदर खुशी में जाता है, अपनी बहन को बुलाता है, उसको दिखाता है। फिर दोनों बच्चे खुशी में भागे भागे पिताजी के पास जाते हैं और कहते हैं, उसकी जो बहन है वो कहती है कि पिताजी आम का पौधा निकल आया है, अब अगले वर्ष हम लोग अपने ही पेड़ के आम खाएंगे। ये सुन के इनके जो पिताजी हैं वो हंसते हुए कहते हैं कि बेटा आम के पौधे को बड़ा होने में चार से पाँच साल लग जाते हैं, इसका तना फिर मोटा होगा, इसमें बहुत सारी शाखाएं आएंगी और उसके बाद ही इसमें आम लगेंगे। ये सुनने के बाद में प्रिया जो है वो थोड़ी सी उदास हो जाती है, लेकिन सौरभ जो है वो उदास नहीं होता। वो कहता है कोई बात नहीं, इस पेड़ की हम खूब देखभाल करेंगे और एक दिन हमें इस पेड़ के आम जरूर खाने को मिलेंगे। तो बच्चों ये तो हमारा पूरा पाठ हो गया। अब चलिए इसके प्रश्न उत्तर को हम लोग लगा लेते हैं। बातचीत के लिए प्रश्न नंबर एक क्या कह रहा है, आपको कौन सा फल बहुत अच्छा लगता है, वह फल आपको क्यों पसंद है। क्या कह रहे हैं कि आपको कौन सा फल अच्छा लगता है। देखो मुझे तो कई सारे फल अच्छे लगते हैं, जैसे कि मुझको आ, केला, सेब, अनार, अमरूद, ये सब खाना अच्छा लगता है। आप लोग बताओ आपको कौन सा फल अच्छा लगता है और क्यों अच्छा लगता है।
आपके घर या विद्यालय में कौन से पेड़ पौधे लगे हैं, उनकी देखभाल कौन करता है? क्या पूछ रहे हैं, आपके घर पे या फिर आपके स्कूल में कौन से पेड़ पौधे लगे हैं और इन पेड़ पौधों की देखभाल कौन करता है? तो देखो, जिस स्कूल में मैं जाया करता था ना, वहाँ पे बहुत सारे पेड़ थे, जैसे कि अशोक का एक पेड़ लगा हुआ था, साथ ही में गुड़हल के पेड़ लगे हुए थे, और इन सब का, इन सब की जो देखभाल है वो वहाँ पे एक माली आता था, वो किया करता था। और मेरे घर में भी बहुत सारे पौधे लगे हैं और उन पौधों की, उन पेड़ों की देखभाल कौन करता है? हम ही लोग करते हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर तीन, चित्र में कुछ आम धरती पर गिरे पड़े हैं, आम पेड़ से नीचे क्यों गिर गिरे गिर गए होंगे? क्या कह रहा है कि भाई चित्र में ये जो नीचे हमारा ये वाला चित्र है, इसमें देख सकते हो कई सारे आम जमीन पे गिरे हुए हैं, तो बता सकते हो क्यों गिरे हैं? बताओ, कोई बच्चा बता सकता है कि आम क्यों गिरे हैं? तो आम इसलिए गिरे हैं क्योंकि आम जब पक जाते हैं तो आ, क्या होता है कि जब तेज हवा चलती है तो वो अपनी जो डंडियां होती हैं उनसे टूट टूट कर नीचे गिर जाते हैं, क्योंकि पकने पे ना आ, उनके और डंडी के बीच में जो कनेक्शन होता है वो थोड़ा सा वीक हो जाता है और इसीलिए जब हवा चलती है तो वो आराम से टूट के नीचे गिर जाते हैं। चित्र में दिखाए गए बच्चे और व्यक्ति आम का क्या करेंगे? क्या कह रहा है कि चित्र के अंदर जो हमें बच्चे दिखाई दे रहे हैं, जो व्यक्ति दिखाई दे रहे हैं, वो आम का क्या करेंगे? तो भाई ये बच्चे तो मजे में आम को खाएंगे और हो सकता है ये व्यक्ति इस आम को बेच दे। सोचिए और लिखिए। प्रश्न नंबर एक, सौरभ के चाचा जी ने सौरभ को किस मौसम में आम भेजे? क्या कह रहा है पहला प्रश्न? ये कह रहा है कि ये बताइए कि जो सौरभ के चाचा जी हैं उन्होंने सौरभ को कौन से मौसम में आम भेजे हैं? तो आम कौन से मौसम में आए हैं? गर्मियों के मौसम में। सौरभ के चाचा जी ने सौरभ को गर्मियों के मौसम में आम भेजे। दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है, आम खाकर सौरभ के मन में क्या विचार आया? यानी आम खाकर सौरभ के मन में कैसा विचार आया? आम खाकर सौरभ के मन में अपने बगीचे में आम का पेड़ लगाने का विचार आया। तो आम खाकर सौरभ के मन में क्या विचार आया था कि भाई आम का पेड़ अपने बगीचे में भी लगाया जाए। तीसरा प्रश्न क्या है, सौरभ ने पानी डालना क्यों बंद कर दिया? क्या उसे ऐसा करना चाहिए था? तो सौरभ ने पानी डालना क्यों बंद कर दिया था? क्योंकि उसको लगा था कि अब इसमें आम नहीं आएगा। कई दिनों तक आम का पौधा ना आने पर सौरभ ने पानी डालना बंद कर दिया, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। अगला है प्रश्न नंबर चार, क्या कह रहा है, सौरभ और उसकी बहन क्यों प्रसन्न थे? तो इसका उत्तर है सौरभ और उसकी बहन आम का पौधा निकल आने पर प्रसन्न थे।
आखिरी है हमारा प्रश्न नंबर पाँच, क्या कह रहा है? पिताजी ने आम के पौधे के बारे में सौरभ और उसकी बहन को कौन सी बात बताई? यानी इनके जो पिताजी हैं, जो पापा हैं, उन्होंने आम के पौधे के बारे में बच्चों को क्या बताया? तो पिताजी ने बताया कि आम के पौधे को बड़ा होने में चार से पाँच साल लग जाएंगे और इसका तना मोटा होने और बहुत सारी शाखाएं आने के बाद ही आम आएंगे। ठीक है, ये कहा था इनके पापा ने। आपका अनुमान किसने क्या कहा? प्रश्न नंबर एक क्या कह रहा है? नीचे कहानी से जुड़े चित्र दिए गए हैं, चित्र में दिख रहे पात्र आपस में क्या-क्या बात कर रहे होंगे, अनुमान लगाकर लिखिए। क्या बोला है कि नीचे मेरे कहानी से जुड़े हुए कुछ पात्रों का चित्र दिया हुआ है, आपको अपने से अनुमान लगाना होगा, अपने से अंदाज़ा लगाना होगा कि आपस में क्या बात कर रहे होंगे। तो हो सकता है ये दोनों ये बात कर रहे हों कि अरे अब तो आम का पौधा बढ़िया से लगेगा और हमें आम खाने को मिलेंगे। और यहाँ पे हो सकता है इनके पापा इनको बता रहे हों कि बेटा आम को आने में समय लगता है। ठीक है, चलिए आइए पौधे लगाएं। प्रश्न नंबर एक, यहाँ बहुत सी वस्तुओं के चित्र बने हैं, उन वस्तुओं पर घेरा बनाइए जो पौधा लगाने के काम आती हैं। क्या कह रहे हैं? ये कह रहा है ये प्रश्न कि भाई नीचे बहुत सारी चीज़ों के चित्र बने हुए हैं, आपको उन चित्रों पे गोला बनाना होगा जिनका इस्तेमाल पौधे लगाने के लिए किया जाता है। तो ये मेरे बीज हैं, इनका इस्तेमाल किया जाता है, कॉपी किताब का यूज़ नहीं करते, ना ही ऐसे सुराही या घड़े का यूज़ किया जाता है। चलिए, पौधा लगाने के बाद में उसमें पानी डालते हैं, पौधे को गमले में लगाया जाता है और गमले में मिट्टी खोदने डालने के लिए खुरपी का इस्तेमाल किया जाता है। बाकी इनमें से किसी का भी यूज़ पौधा लगाने के काम में नहीं होता है। गुठली की बुआई का क्रम। प्रश्न नंबर दो, सौरभ आम की गुठली बो रहा है, क्रम से बताइए कि उसने पहले क्या किया होगा। क्या कह रहा है इसमें? इसमें ये कह रहा है ये प्रश्न कि भाई गुठली की बुआई का क्या क्रम होगा, मतलब पहले सौरभ ने क्या किया होगा। तो हमें उसके लिए क्या करना है, पहले तो ये सारे स्टेटमेंट्स को पढ़ लेना है और उसके बाद में हम लोग इसमें आ, ये देखें कि पहले कौन सी घटना हुई होगी। तो धरती पर पानी डाला, खुरपी से धरती में गड्ढा खोदा, गुठली बोने के लिए अपनी माँ से सही स्थान का सुझाव मांगा, माता पिता से गुठली बोने की इच्छा बताई। पहले यही होगा, पहले भाई उसने इच्छा बताई होगी ना कि मुझे गुठली बोनी है, ऐसी इच्छा बताई। और बाल्टी और कौन सा है, फिर बाल्टी में पानी लाकर पानी लाकर पानी लेकर आया, माता जी से गुठली बोने की जानकारी ली। ये होगा दूसरा कि माता जी से गुठली बोने की जानकारी ली और उसके बाद में स्थान पूछा, ये वाला आपका तीसरा होगा। ठीक है, अच्छा फिर गड्ढा खोदने वाला कहाँ पे है, पीछे था शायद इसमें, गुट्टी गुठली के लिए गड्ढा खोदा, कहाँ गया, गड्ढे में गुठली डाली, किधर, इसमें तो नहीं है, इसमें होगा शायद, खुरपी से धरती, हाँ ये ये मेरा चार हो गया है, ठीक। इसके बाद में गुठली डालने वाला कौन सा है भाई, गड्ढे में गुठली डालकर, हाँ ये आपका पांचवा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद खाद डाली गई होगी, फिर बाल्टी में पानी लेके आया है वो, और फिर धरती पे पानी डाला है, ठीक, ये लास्ट है इसका। चलिए, तो ये हमारे इस प्रश्न का हो गया सॉल्यूशन। सौरभ और प्रिया के बगीचे की सैर, प्रश्न नंबर तीन। आइए सौरभ और प्रिया के बगीचे की एक सैर करते हैं, पता लगाते हैं कि वहाँ कौन कौन, वहाँ पे क्या क्या है। चित्र देखकर पेड़ों की पेड़ों को पहचानिए और उनका नाम लिखिए। क्या कह रहे हैं कि भाई आइए सौरभ और प्रिया के बगीचे की एक सैर लगाते हैं और पता करते हैं कि वहाँ पे कौन-कौन से पेड़ हैं। यहाँ मेरे नीचे कुछ चित्र दिए हुए हैं, आपको बताना होगा कि ये जो चित्र है ये कौन-कौन से पेड़ों के हैं। जैसे कि जो पहला चित्र है ये है मेरा नीम का, ठीक, दूसरा है मेरा केले का, नीम और केला, ठीक है। ये पेड़ किसका है, ये हमारे जामुन का, आप देख सकते हो जामुन लगे हुए हैं। ये है अमरूद का और ये है कटहल का, जामुन, अमरूद और कटहल, ठीक है। चलो, सौरभ और प्रिया ने फल, साग और अनाज के नामों की सूची बनाई है। आइए सही टोकरी में सही वस्तु रखते हैं। क्या कह रहा है कि भाई सौरभ और प्रिया ने फल, साग और अनाज, इन तीनों के नाम की एक सूची बनी, मतलब एक लिस्ट बने जिसमें इन तीनों के नाम लिखे हैं, ये आप देख सकते हो। अब हमको क्या करना है, हमको इन तीनों को छांटना है कि भाई इसमें से कौन से फल हैं, कौन से अनाज हैं और कौन से साग सब्जी है, ठीक। तो चलो छांटना शुरू करते हैं। तो आम मेरा क्या होता है, आम होता है मेरा फल, ठीक है। साथ ही में करेला, ये तो सब्जी हो जाएगी। सेब फल है और ककड़ी फल है, पपीता फल है, लीची फल है, केला फल है, अनार फल है और गाजर भी फल में ही आएगा आपकी, ठीक है। चलो अब हम लोग अनाज वाली टोकरी में डाल देते हैं। तो गेहूं हो गया अनाज, बाजरा हो गया है और मकई हो गया, ये तीन हो गए मेरे अनाज। और अब एंड में हम लोग चलो सब्जियों को ढूंढ लेते हैं। तो करेला सब्जी है, आलू सब्जी है, बैगन सब्जी है, चावल, अरे चावल अनाज में जाएगा, चावल जो है अनाज में जाएगा, ये मिस हो गया। मूली सब्जी है और पालक भी सब्जी है, ठीक। चलो ये मेरा, ये है इसके उत्तर। जिन पे रेड कलर का सर्कल है वो फल में जाएंगे, ये पर्पल वाले जाएंगे मेरे अनाज में, और जिन पे कोई सर्कल नहीं है वो जाएंगे सब्जी में। प्रश्न नंबर पाँच, मेरे विद्यालय में पेड़ पौधे।
आपके विद्यालय में कौन-कौन से पेड़ पौधे लगे हैं पता लगाइए और उनकी सूची बनाइए। क्या कह रहा है ये प्रश्न? ये कह रहा है कि ये बताओ आपके स्कूल के अंदर कौन-कौन से पेड़ पौधे हैं, जो पेड़ पौधे हैं उनकी आपको लिस्ट बनानी होगी। ठीक है, जो भी पेड़ पौधे आपके स्कूल में लगे हों उसकी आप लिस्ट बना के यहाँ पे लिख दीजिए। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, विद्यालय के पेड़ पौधों की देखभाल के लिए आप और आपके सहपाठी क्या योगदान देते हैं, लिखिए। मतलब ये कि स्कूल के जो पेड़ पौधे हैं उनके, उनका ध्यान रखने के लिए आप और आपके जो फ्रेंड्स हैं वो क्या योगदान देते हैं, मतलब उनका कंट्रीब्यूशन क्या होता है। तो देखो आ, आप लोग सीधी सी बात है भाई, ये खाद डालना, पानी डालना, ये सब तो आपका काम होता नहीं होगा। ये स्कूल के मतलब जो स्कूल होता है वो मालिक को अलग से हायर करता है। तो आप लोग क्या योगदान देते होगे? आप लोग ये योगदान देते होगे जैसे कि पेड़ों में से बिन बात के फूल नहीं तोड़ना, पत्ती नहीं तोड़ना, ये सब करके आप पेड़ पौधों का ध्यान रखते होगे, सीधी सी बात है। चलिए भाषा की बात, प्रश्न नंबर एक, कहानी के अनुसार विशेषता लिखिए। आपको क्या करना है, कहानी के हिसाब से आपको विशेषता लिखनी होगी। ठीक, मतलब जो हमने ऊपर कहानी पढ़ी है ना उसके हिसाब से आपको विशेषता, विशेषता का मतलब क्या होता है? विशेषता का मतलब होता है ऐसे शब्द जो कि हमें किसी चीज़ के बारे में और बताएं, ठीक है, उसको लिखना होगा। जैसे कि मीठा, मीठे आम, आम कैसे थे कहानी में? मीठे थे। पौधा कैसे था? नन्ना था। बहन कैसी थी? छोटी थी। शाखाएं कैसी थी? ढेर सारी, बहुत सारी। तना मोटा, कोपले लाल, ठीक है ना बच्चों, इस तरीके से छोटी बहन, लंबी शाखाएं और मोटा तना। और कोपले वाला मैंने खाली छोड़ा है, मैं चाहता हूं कि कोपले वाले में आप खुद से कुछ भरो, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए प्रश्न नंबर दो क्या कह रहा है, कौन सा पौधा लगाएंगे? आप अपने बगीचे या गमले में कौन सा पौधा लगाना चाहेंगे? तो बताओ आप बच्चे लोग, अगर आप बच्चों को लोगों को कहा जाए कि आपको अपने बगीचे में या फिर गमले में कोई पौधा लगाना है तो आप कौन सा लगाओगे? देखो अगर मुझसे कहा जाए ना तो मैं तो कोई फूल का अच्छा सा पौधा लगाऊंगा, ठीक। और फल में, फल में कई कोई कई सारे पौधे लगा सकते हैं, जैसे कि अनार हो गया, अमरूद हो गया, इन सब के पौधे लगा सकते हैं, ठीक। फिलहाल ये तो मेरी इच्छा है, लेकिन आप लोग को यहाँ पे अपनी इच्छाएं भरनी कि आप कौन सा पौधा लगाना चाहोगे, ठीक। चलिए प्रश्न नंबर तीन क्या कह रहा है, सौरभ ने आम की गुठली बोई, नीचे दी गई तालिका को पूरा कीजिए। सौरभ ने क्या किया था, आम की गुठली को बोया था। अब नीचे जो मेरी तालिका दी हुई है आपको उसको पूरा करना होगा। तो एक तरफ लिखा हुआ है गुठली वाले फल, यानी कि यहाँ पे आपको उन फलों के नाम लिखने होंगे जिनमें गुठली निकलती है, और बिन गुठली वाले फल, यहाँ पे आपको उन फलों के नाम देने हैं जिनमें गुठली नहीं होती है। तो बेर, बेर खाया कि नहीं खाया है, उसमें गुठली होती है। आंवला, इसमें भी गुठली होती है। एक जगह मैंने खाली छोड़ी है, मैं चाहता हूं कि आप खुद से ढूंढ कर निकालो कि और कौन से फल हैं जिसमें गुठली होती है, ठीक। सेम चीज़ यहाँ पे भी है, ये भी आपको खुद से करनी होगी। बिन गुठली वाले फल तो केले में गुठली नहीं होती, अमरूद इसमें भी गुठली नहीं होती, नारियल इसमें भी गुठली नहीं होती, है कि नहीं। चलिए प्रश्न नंबर चार, काम और नाम वाले शब्द। कहानी में से काम और नाम वाले शब्द छांट कर लिखिए। आपको क्या करना है, आपको दोबारा कहानी पे जाना है और उसमें ऐसे शब्द जो कि हमें किसी काम के बारे में बताए उसको ढूंढना है, और ऐसे शब्द जो कि किसी चीज़ के नाम के बारे में बताएं हमें उनको ढूंढना है और यहाँ पे लिख देना है। जैसे खोदना, भेजना, है कि नहीं। ऐसे ही इसमें आप लिख सकते हो छिड़कना, डालना, ये सब आप इसमें लिख सकते हो ऐसे है। और यहाँ पे नाम वाले शब्द, यानी कि आपको ऐसे शब्दों को लिखना है जो कि हमें नाम के बारे में बताए, जैसे कि चाचा जी, सौरभ, अच्छा टोकरी, ये भी नाम वाला शब्द है, है कि नहीं है। गुठली, ये भी नाम वाला शब्द है, ठीक। और मैंने इसमें भी एक एक जगह खाली छोड़ी है, मैं चाहता हूं बच्चों कि आप लोग खुद से इसमें कुछ लिखो। चलिए प्रश्न नंबर पाँच ये कह रहा है, चाचा जी के प्रति सौरभ का आभार। सौरभ के चाचा जी ने उसे उसके लिए मीठे मीठे आम भेजे। सौरभ उन्हें धन्यवाद कहना चाहता है। सौरभ को उन्हें क्या संदेश लिखना चाहिए? देखो क्या कह रहा है कि भाई सौरभ के जो चाचा जी हैं उन्होंने सौरभ को क्या दिए, मीठे मीठे आम दिए हैं। अब जो सौरभ है वो अपने चाचा जी को धन्यवाद देना चाहता है, ठीक। तो वो कैसे लिखेगा ये आपको इसमें संदेश अपनी तरफ से बना के लिखना होगा। जैसे आदरणीय चाचा जी, आपने जो मुझे आम भेजे वो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आए हैं, उनको खाकर आ, मुझे बहुत ही अच्छा लगा और मैं चाहता हूँ कि मुझे ऐसे ही आम और खाने को मिले, इसीलिए मैंने उस आम की गुठली को अपने बगीचे में भी लगा दिया है। आपके आ, मतलब आपने जो मुझे आम का उपहार दिया है इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक। ऐसे करके आप कोई संदेश इसमें लिख सकते हो। चलो खेल खेल में नीचे दिए गए भूल भुलैया के खेल में एक फल को दूसरे फल से मिलाते हुए भूल भुलैया से बाहर निकलने में प्रिया की सहायता कीजिए। क्या है भाई, नीचे हमारी एक भूल भुलैया का खेल है। आपको इस खेल को जीतने के लिए क्या करना होगा, एक फल के नाम को दूसरे फल के नाम से जोड़ना होगा और प्रिया की मदद करनी होगी इस भूल भुलैया से निकलने में। तो पहला फल है सेब, ठीक। सेब भिंडी सब्जी होती है तो सेब को तरबूज से जोड़ दो। अच्छा, पेठा नहीं, आम, पपीता ये भी फल हो गया, और खरबूजा फल हो गया, अनार फल है, और ये आलू बुखारा ये भी फल हो गया, ठीक है। और अदरक तो फल नहीं होता है, अनानास ये फल हो गया, अंगूर फल, और ये प्रिया यहाँ से निकल गई, ठीक है बच्चों। तो ये है इसका सॉल्यूशन। चलिए, कला की कलाकारियाँ, नीचे दिए दिया गया पेड़ का चित्र हाथ की छाप और उंगलियों की सहायता से बनाया गया है। आप भी अपने हाथ की छाप और उंगलियों की सहायता से ऐसा एक पेड़ बनाने का प्रयास कीजिए। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो इन्होंने क्या किया है, हाथ को रखा है, उसको हाथ को ऐसे छाप दिया, ठीक, और उसके आसपास ऐसे पत्ती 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 बना दी और ये दिखने में क्या लग रहा है, पेड़ की तरह लग रहा है। तो जिस प्रकार से इन्होंने ये पेड़ बनाया है वैसे ही आपको भी यहाँ पे एक पेड़ बनाने की कोशिश करनी होगी। ठीक है बच्चों, चलो खोजो जानो आम के प्रकार। आपने आम के विभिन्न प्रकार के नाम सुने होंगे, जैसे दशहरी, सिंदूरी, चौसा आदि। घर के बड़ों से पूछकर कुछ और आ, नाम पता करके लिखिए। क्या कह रहे हैं कि भाई आम की बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं, बहुत सारे प्रकार आते हैं, कुछ के नाम आपने सुने होंगे जैसे कि सिंदूरी, दशहरी, चौसा। आपको अपने घर के बड़ों से पूछ के और नामों को यहाँ पे लिखना होगा। तो ये मैंने आपके लिए कुछ लिख दिए हैं और आप चाहो तो अपने घर के बड़ों से और पूछ सकते हो, जैसे कि लंगड़ा, तोतापुरी, नीलम, ये भी आम के प्रजातियों के नाम होते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए अब इसमें हम इस जो पाठ है हमारे इसके अंत में आ गए हैं और यहाँ पे है हमारी पहेली। तो क्या है पहली पहेली? लाल लाल डिबिया के अंदर छोटे छोटे पीले खाने। तो आ, किसी फल की बात कर रहे हैं जो कि ऊपर से लाल होता है और अंदर खानों में बटा होता है। इन खानों के भीतर हैं सफ़ेद लाल मोती के दाने, सफ़ेद लाल दाने। ठीक है, ये अनार की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? अनार की बात कर रहे हैं, अनार। ठीक है, अनार ऊपर से लाल होता है, अंदर जब खोलोगे तो उसमें पीले पीले क्या होते हैं, खाने होते हैं और उसके अंदर लाल लाल रंग के दाने होते हैं, अनार। चलिए, ऊपर से तो है हरा, अंदर से है लाल। ऐसा कोई फल है जो कि ऊपर से हरा होता है, अंदर से लाल होता है। तो ऊपर से हरा, बहुत सारे फल होते हैं जो कि ऊपर से हरे होते हैं और अंदर से लाल की बात करें तो तरबूज, ये तरबूज हो सकता है। उतना मीठा रस भरा, हाँ जी, तो ये तरबूज है। तरबूज बहुत ही रसीला होता है, तो ये तरबूज की बात कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, चलिए, तो ये हमारे इस पार्ट की आखिरी पहेली थी। इसी के साथ में पूरा पार्ट खत्म। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पार्ट समझ में आ गया होगा। जाने से पहले मेरे प्यारे बच्चों, मेरी आप लोग से एक छोटी सी विनती है कि अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब हम लोग मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।